bollywood के बारे में सिर्फ बुरा बोला जाता है ऐसा बिल्कुल नहीं है। brahmastra का trailer देखा तो हर कोई पूरे दिल से फिल्म को सपोर्ट करना चाहता है। हर तरफ bollywood is back के नारे लग रहे हैं। लेकिन सच जानते हो आप, उस एक अच्छी फिल्म तक पहुंचने के लिए हमें कम से कम पचास नालायक घटिया फिल्मों से होकर गुजरना पड़ता है और सोने पर सुहागा होती है रीमेक्स। बस एक ऐसा ही nikamma इस फ्राइडे को बर्बाद करने के लिए थिएटर तक पहुंच गया है। भाई जो इसके चक्कर में फंस गया वो तो bollywood को गालियां देगा ही ना, गलती करेगा एक लेकिन भुगतना बेचारी पूरी इंडस्ट्री को पड़ता है। कहानी एक मिडिल क्लास बंदे की है जिसकी जिंदगी में प्यार है, इश्क है, मोहब्बत है और साथ में घर वालों के पैसे पे ऐश करने का टैलेंट वो एकदम फ्री। लेकिन फिर हीरो की कहानी पलटी खाती है जब इसकी जिंदगी में स्त्री की एंट्री होती है। याद है ना, वो स्त्री है कुछ भी कर सकती है। यहाँ भाभी उर्फ मैडम अपने हीरो को दो कौड़ी का नौकर बना के रख देती हैं। शाम का खाना, सुबह का नाश्ता और बाकी टाइम ड्राइविंग, घर के मेहमान ऑन रास्ता। बट कहानी में ये एक लौती विलन नहीं है, एक गुंडे भैया भी हैं जो नेताजी बनने का सपना देख रहे हैं। इनके हाथों में भविष्य कुछ ऐसा लिखा है कि इनको मौत कोई और नहीं दे सकता। बोले तो ये अमर टाइप के हैं, इनकेस ये खुद की जान ना ले तो। भाई साहब फिर होता है पंगा भाभी the super hero का ये मौत को फेल करने वाले विलन के साथ। लेकिन कौन जीतेगा कौन हारेगा उसका फैसला अपना nikamma करेगा। कैसे और क्यों ये जानना है तो थिएटर जाना पड़ेगा। लेकिन कसम माता रानी की, थिएटर जाने की हिम्मत भी मत करना, पैसे पेड़ पे नहीं उगते हैं। मैंने भी जो पाप किया है उसकी सजा मैं भुगत चुकी हूँ थिएटर में पूरे ढाई घंटे। देखो एक होता है सफेद और दूसरा व्हाइट, दोनों में कोई फर्क है सिर्फ नाम का ना। ठीक उसी तरह आप इस निकम्मे को यूट्यूब पे एकदम फ्री देख सकते हो तेलुगु सुपरस्टार नानी की फिल्म MCA के रूप में। हाँ जी, वो ओरिजिनल माल है और ये नया वाला उसकी नकल। देखो फिल्म की कहानी एकदम प्रिडिक्टेबल है, कम से कम वैसी सौ फिल्में आप ऑलरेडी देख चुके होंगे अपने जीवन में। हाँ ओरिजिनल फिल्म को जैसे का तैसा नहीं छापा है, लेकिन जो खुद से दिमाग लगा के ट्विस्ट डाले गए हैं वो आपको टीवी सीरियल्स में होने वाले मास्टरपीस टॉर्चर की याद दिला देंगे। एक्टिंग का इस फिल्म से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि अभिमन्यु टाइगर श्रॉफ के छोटी बच्ची हो क्या वाले अवतार में घुस गए हैं और Shirley Setia कैमरा के सामने नहीं माइक के पीछे अच्छी लगती हैं। उनकी आवाज बहुत प्यारी है, लेकिन एक्टिंग सीखनी पड़ती है, वो मार्केट में खरीद नहीं सकते आप। बच गई Shilpa Shetty, इनके कमबैक के लिए मैं जितनी एक्साइटेड थी उसके ठीक उल्टा इन्होंने दिल के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। पहले हंगामा टू और अब ये nikamma, दोनों फिल्में किसी पाप से कम नहीं है। बिल्कुल फालतू का रोल है जिसका लॉजिक और कॉमन सेंस से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। और ये विलन किस एंगल से विलन जैसे लग रहे हैं भाई, इससे ज्यादा डर तुम्हें छोटा भीम की डांट सुन के लग सकता है। लेकिन ये बंदा सिर्फ कॉमेडी है, बोल बच्चन, एक्शन वैक्शन कुछ नहीं किया इसने फिल्म में। तो भैया ये nikamma तो सच में nikamma निकला। मेरी तरफ से फिल्म को मिलेगा सिर्फ एक स्टार, वो भी टाइम पास वाली लव स्टोरी और ओरिजिनल फिल्म की कहानी को जैसे का तैसा छाप के फिल्म को डुप्लीकेट ना बनाने के लिए। नेगेटिव्स में एक स्टार कटेगा घिसी पिटी प्रिडिक्टेबल कहानी, दूसरा काफी बेकार एक्टिंग, तीसरा म्यूजिक जो कानों में शोर की तरह है और चौथा ये रीमेक वाला शॉर्टकट। ना जाने कब bollywood अपना खुद का नया रास्ता ढूंढेगा लोगों की पॉकेट तक पहुंचने के लिए। वैसे इस वीकेंड का बढ़िया इस्तेमाल करना है ना तो अमेज़न प्राइम पर सुडल नाम का सस्पेंस थ्रिलर शो आया है, एकदम बवाल चीज है। पहले मेरा review देख लो, सिर्फ उसके बाद खुद को पूरा शो देखने से रोक नहीं पाओगे, वादा है मेरा। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.